हर हर महादेव दर्शकों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। मित्रों, आज का जो दौर है वो हर एक व्यक्ति के लिए बेहद आवश्यक होने वाला है। आज के दौर में बेरोज़गारी बहुत बढ़ गई है, लोगों के पास में ज़्यादा काम नहीं है, परंतु हर एक व्यक्ति अमीर बनना चाहता है, हर एक व्यक्ति पैसे कमाना चाहता है और लोग चाहते हैं कि हम कम काम करके, यानी कि मेहनत कम करें और पैसा अधिक आए। लोग चाहते हैं कि शॉर्टकट के माध्यम से हम अमीर बन जाएं और शॉर्टकट के माध्यम से हमारे पास पैसे बहुत ज़्यादा आना शुरू हो जाए। बहुत लोग ऐसे होते हैं जो भाग्य भरोसे अमीर बन जाते हैं और भाग्य भरोसे उनके पास पैसा आना शुरू हो जाता है, परंतु बहुत लोग होते हैं जो मेहनत तो बहुत करते हैं, परिश्रम बहुत करते हैं, परंतु मेहनत करने के बावजूद लोग सफल नहीं हो पाते हैं, ज़्यादा पैसे नहीं कमा पाते हैं। अगर आपके जीवन में भी पैसों को लेकर कोई परेशानी है तो आपको चिंता नहीं करना है। आज के वीडियो में मैं आपको एक मंत्र बताने वाला हूं। उस मंत्र को अगर नींद खुलते ही आप सही तरीके से पढ़ते हैं जैसा मैं बताने वाला हूं, तो आजीवन आपको पैसों की परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा और आपके सामने में हमेशा पैसा बरसते रहेगा। परंतु उससे पहले क्या करना है, आपको वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और उसके बाद वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना है। तो आइए अब हम वीडियो की शुरुआत करते हैं और जानते हैं उस खास और चमत्कारी मंत्र के बारे में। दोस्तों, यह जो मंत्र है इसका प्रयोग बहुत आवश्यक है। इसको प्रत्येक दिन जब आपकी नींद खुले तो नींद खुलते ही दोनों हथेली को देखते हुए इस मंत्र को आपको कम से कम 5 बार पढ़ लेना है। मंत्र मात्र एक लाइन का है, अगर सही तरीके से और विधि विधान से जैसा मैं कहने वाला हूँ वैसे अगर आप इस मंत्र को पढ़ते हैं तो आजीवन आपको पैसों की परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा और दिन भर किसी भी काम को करके आप पैसे बहुत कमाएंगे और पैसे कमाने में आपका भाग्य, आपका समय आपका साथ हर हमेशा देगा। तो मंत्र को सुनिएगा, बेहद सामान्य मंत्र है। मंत्र है कराग्रे वसते लक्ष्मीः कर मध्ये सरस्वती कर मूले तु गोविंदः प्रभाते kar darshanam. मंत्र बहुत सामान्य था, आपने सुना होगा ध्यान से। मैं एक बार फिर से कह रहा तो मेरे साथ साथ इस मंत्र का अभ्यास आपको भी करना होगा, तो मेरे साथ आप भी बोलिएगा मंत्र को। मंत्र है कराग्रे वसते लक्ष्मीः कर मध्ये सरस्वती कर मूले तु गोविंदः प्रभाते कर दर्शनम, यानी सुबह के समय इस मंत्र का जप आपको नींद खुलते ही अपने हथेली को देखते हुए करना है। दोनों हथेली को आपको एक साथ अपने आंख के सामने लाना है और सामने लाने के बाद आपको मंत्र का जप करना है। अगर सही तरीके से आप ये करते हैं तो आपकी उन्नति बहुत ज़्यादा होगी और समय का सपोर्ट, भाग्य का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सारी बातें आपके सामने में क्लियर हो चुकी होगी। अगर आपके मन में कोई सवाल हो, कोई प्रश्न हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, आपकी सहायता अवश्य की जाएगी। तो हमारी आपकी मुलाकात एक नए वीडियो में होगी, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। श्री राधे।